छत्तीसगढ़ श्रमिक मंच द्वारा मई दिवस की पूर्व संध्या पर दुर्ग ब्लॉक के ग्राम बिरेझर में मजदूर किसान एकता दिवस का आयोजन किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में मजदूर व किसान शामिल हुए।
छत्तीसगढ़ श्रमिक संघ के बैनर तले विरोध जताया कि किसान आज भी दमन और शोषण के शिकार बने हुए हैं। किसान अपनी उपज के वाजिब दाम और मजदूर अपने श्रम के वाजिब पारिश्रमिक के लिए आज भी संघर्षरत हैं। इसी कड़ी में कार्यक्रम में उपस्थित किसानों और मजदूरों को मई दिवस की महत्ता बताते हुए छत्तीसगढ़ श्रमिक मंच के अध्यक्ष एडवोकेट राजकुमार गुप्त ने कहा कि यह अमेरिका के शिकागो शहर के मजदूरों के संघर्ष और कुर्बानी का परिणाम है कि आज मजदूरों को न केवल संगठित होने का अधिकार मिला है, बल्कि श्रम के लूट और शोषण के खिलाफ संगठित करने संघर्ष का हौसला भी मिला है। उन्होंने कहा कि आज देश और प्रदेश में जनता की चुनी हुई सरकार है, इसके बाद भी किसानों को अपनी उपजों का लाभकारी दाम और श्रमिकों के अपने श्रम का उचित पारिश्रमिक पाने के लिए संघर्ष करना पड़ रहा है। इसी कड़ी में छत्तीसगढ़ श्रमिक मंच के किसान मजदूर एकता दिवस में शामिल किसानों और मजदूरों ने बताया कि बिरेझर विश्वनाथ नदी के किनारे बसा गाँव है, किंतु हर साल गर्मी में गाँव के तालाब सूख जाते हैं और भूजल स्तर नीचे चला जाता है, जिसके कारण बोर और हैंडपंप जवाब देने लग जाते हैं। पीने के पानी के लिए ग्रामीणों को काफ़ी जद्दोजहद करना पड़ता है, किंतु सरकार और नवनिर्वाचित जनप्रतिनिधि नदी का पानी लिफ्ट करके गाँव तक पहुँचाने के लिए कोई प्रयास नहीं करते। ग्रामीणों ने संकल्प लिया कि अब अन्याय नहीं सहेंगे, न चुप बैठेंगे, हर अन्याय, शोषण, उपेक्षा और भेदभाव के खिलाफ एकजुट होकर संघर्ष किया जाएगा। कार्यक्रम को मंच के खोमेंद्र साहू ने भी संबोधित किया। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।